कि मेरे प्यारे देश्वासियों कि नमस्कार कि को रोना वैश्विक महामारी के खिलाप कि देश्व्यापी कि लोगडाउन को आज कि नाव दीन हो रहे हैं कि इस दोरां कि आप सभी ने कि जिस प्रकार कि अनुशाशन और सेवा भाव कि दोनों का परिशे दिया है वह अभूत पुर्व है शाशन प्रशाशन और जन्ता जनारदन ने मिलकर इस्थीती को अच्छे ढंग से सम्हालने का भरपूर प्रयास किया है आपने जिस प्रकार 22 मार्च रविवार के दिन कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ने वाले हर किसी का धन्यवाद किया वो भी आज सभी देशों के लिए एक मिसाल बन गया आज कई देश इसको दोहरा रहे हैं जनता कर्फ्यू हो गंटी बजाने थाली बजाने का कारक्यम हो इन्होंने इस चुनावति पुन समय में देश को इसकी सामुहिक शक्ति का एसास कराया यह भाव प्रगट हुआ कि देश एक होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ सकता है अब लॉकडाउन के समय में देश की आप सभी की यह सामुहिक्ता चरितार्थ होती नजर आ रही है साथियों आज जब देश के करोडों लोग घरों में हैं तब किसी को भी लग सकता है कि वो अकेला क्या करेगा कुछ लोग यह भी सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे कि यह प्रश्ण भी मन में आते होंगे कि कितने दिन ऐसे और काटने पड़ेंगे कि साथियों कि यह लॉकडाउन का समय जरूर है कि हम अपने अपने घरों में जरूर है लेकिन हम में से कोई अकेला नहीं है एक सो तीस करोड देश्वास्यों की सामुहिक शक्ति हर व्यक्ति के साथ है हर व्यक्ति का संबल है समय समय पर देश्वास्यों की इस सामुहिक शक्ति की विराड़ता इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूति करना आवशक है साथियों हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनारदन इस्वर का ही रूप होती है इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रूपी महाशक्ति का दिराड़ स्वरूप का साक्षात करते रहना चाहिए यह साक्षात कार हमें मनोबल देता है लक्ष देता है और उसकी प्राप्ति के लिए उर्जा भी देता है हमारा मार्ग और अधिक स्पष्ठ करता है साथियों कोरोना महामरी से फैले अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की और जाना है जो इस कोरोना संकट से सबसे ज्यादा प्रभावित है हमारे गरीब भाई बहें उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निरासा से आशा की तरफ ले जाना है इस कोरोना संकट से जो अंदकार और अनिश्चित्ता पैदा हुई है उसे समाप्त करके हमें उजाले और निश्चित्ता की तरफ बढ़ना है इस अंदकार में कोरोना संकट को पराजित करने के लिए हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है और इसलिए इस संड़े पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है उसे प्रकाश की ताकत का परीचे कराना है इस पांच एप्रिल को हमें एक सो तीस करोड देश्वासियों की महा शक्ति का जागरन करना है एक सो तीस करोड देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है पांच एप्रिल रभीवार को रात नौ बजे मैं आप सबके नौ मिनिट चाहता हूं द्यान से सुनिएगा पांच एप्रिल को रभीवार को रात नौ बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर नौ मिनिट के लिए मुम्बत्ती दिया टॉर्च या मोबाइल की फ्लेसलाइट जलाएं मैं फिर कहूंगा मुम्बत्ती दिया टॉर्च या मोबाइल की फ्लेसलाइट पांच एप्रिल को रात को नौ बजे नौ मिनिट तक जरूर जलाएं और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे चारों तरब जब हर व्यक्ति एक एक दिया जलाएगा तब प्रकास की उस महाशक्ति का एसास होगा जिसमें एक ही मकसद से हम सब लड़ रहे हैं ये उजागर होगा उस प्रकाश में उस रोशनी में उस उजाले में हम अपने मन में ये संकल्प करें कि हम अकेले नहीं है हम अकेले नहीं है कोई भी अकेला नहीं है एक सो तीस करोड देश्वासी एकी संकल्प के साथ कृत संकल्प है साथियों मेरी एक और प्रात्ना है इस आयोजन के समय किसी को भी कहीं पर भी इखठा नहीं होना है रास्तों में गलियों में या महलों में नहीं जाना है अपने घर के दरवाजे बालकनी से ही इसे कर रहा है सोशल डिस्टन्सिंग सोशल डिस्टन्सिंग की लक्षवान देखा को कभी भी लांगना नहीं है सोशल डिस्टन्सिंग को किसी भी हालत में तोड़ना नहीं है कोरोना की चैन तोड़ने का यही रामबान इलाज है इसलिए पांच एप्रिल रभीवार को रात नव बजे कुछ पल अकेले बैट कर माभारती का स्मर्ण कीजिए एक सो तीस करोर देश्वाचों के चेहरों की कल्पना कीजिए एक सो तीस करोर देश्वाचों की सामुईक्ता इस महासक्ति का एसास कीजिए यह हमें संकट की इस घड़ी से लड़ने की ताकत देगा और जीतने का आत्म विश्वास भी हमारे यहां कहा गया है उत्साहो बलवान आरिय न अस्ति उत्साह परंबलं स उत्साहस्य लोकेशू न किंचित अपी दुल्लभं यानि हमारे उत्साह हमारी स्पिरीड से बढ़कर के दुनिया में कोई फोर्स नहीं होता है दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम इस ताकत से हासिर न कर पाएं आईए साथ आकर साथ मिलकर करोना को हराएं भारत को विजयी बनाएं बहुत बहुत धन्यवाद क्वारत करो प्रो झारत कर दोत्या है क्वारत कर दोत्म।